दोस्तों, इंडिया के पास G20 की प्रेसिडेंसी ऐसे समय पर आई जब दुनिया हर चीज़ को लेकर दो पार्ट्स में डिवाइडेड थी। दुनिया के अंदर बहुत सारे डिफरेंसेस और डाइवर्जेंसेस देखने को मिले, जैसे कि रशिया यूक्रेन क्राइसिस के रिगार्डिंग दुनिया दो तरह से बटी हुई थी। इसके अलावा G20 के अंदर आप जानते हो डेवलप्ड कंट्रीज का कुछ और मत है, वेर एज डेवलपिंग कंट्रीज का कुछ और सोचना है। ऐसे टाइम के ऊपर सब लोगों के दिमाग में एक सवाल था कि क्या ये जो हमारा G20 Summit है, इसके बाद सारी कंट्रीज कंसेंसस पे रीच कर पाएंगी या नहीं कर पाएंगी। और इंडिया के जो लोग हैं, इंडिया के शेरपास की बात कर लीजिए, इंडिया के मिनिस्टर्स की बात कर लीजिए, उन सबकी जो मेहनत थी वो पूरी तरह से रंग लाई है और यहाँ पर अडॉप्ट हुआ है न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन। यहाँ पर मैं फिर से बता दूं, ये पूरी तरह से कंसेंसस के साथ इसको अडॉप्ट किया गया है, तो सारी कंट्रीज ने यहाँ पर इस डिक्लेरेशन के साथ एग्री किया है। यहाँ पर आप देख भी सकते हो, ठीक है ना, आप मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की वेबसाइट के ऊपर जाकर ये पूरी पीडीएफ देख सकते हो कि इसके अंदर क्या-क्या बातें हुई हैं जो G20 न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन है 9-10 सितंबर, जहां पर हमारा मोटो क्या था, वसुधैव कुटुंबकम का, one earth one family one future का। तो देखो थोड़ा इसके बारे में डिस्कशन करें तो ये जो स्केल था ना, मतलब इसके आप देखो कितने बड़े लेवल के ऊपर इंडिया ने ये चीज़ कंडक्ट करी है। 220 से भी ज़्यादा मीटिंग हुई है, ठीक है ना, 25,000 से भी ज़्यादा डेलीगेट्स हो गया, 115 से भी ज़्यादा नेशनैलिटीज़ के यहाँ पे हमारे पास गेस्ट थे। तो अपने आप में बहुत ही बड़ा इवेंट था, राइट। और यहाँ पर आप देख सकते हो दुनिया भर के यहाँ पे हमारे पास लीडर्स देखने को मिले। हालांकि जैसे चाइना के प्रेसिडेंट वो नहीं आए, ठीक है ना, रशिया के प्रेसिडेंट नहीं आ पाए, पर उनकी जगह के ऊपर जैसे रशिया के फॉरेन मिनिस्टर आए हैं, ठीक है ना, चाइना के भी जो अभी वहाँ के प्रीमियर हैं वो आए हैं। तो आप नोटिस कर पा रहे हो कि इंडिया ने बहुत अच्छे लेवल के ऊपर इसको यहाँ पर कंडक्ट किया है। एंड इवन अगर हम बात करेंगे ना इन टर्म्स ऑफ आउटकम, तो यहाँ पर आप कंपेयर करो पिछले सालों के समिट्स के साथ। जैसे पिछले साल इंडोनेशिया, इटली, यहाँ पे जब समिट्स हुए थे ना, वहां पर आप देखो कि नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स कितने, आपको आउटकम्स कितने देखने को मिल रहे हैं। वेयर एज इंडिया का द्वारा जो इस बार किया गया, यहाँ पर आउटकम्स हमारे टोटल 73 देखने को मिले। तो टोटल लाइन ऑफ एफर्ट कितने आते हैं, 73। नेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स भी आप देखोगे वो भी ज्यादा हैं। तो टोटल यहाँ पर इतने सारी चीजों के ऊपर हमें यहाँ पे वर्क देखने को मिला, जो इंडिया के लिए काफी एक्चुअल में एक सक्सेसफुल रिजल्ट हम मान सकते हैं। अब देखो जो यहाँ पर G20 की शुरुआत हुई ना, आप जानते हो हमने क्या किया, अफ्रीकन यूनियन को यहाँ पर एंट्री करवा दी है G20 के अंदर। तो ये अपने आप में हमारा जो विजन था ना कि हम ग्लोबल साउथ की आवाज को आगे लेकर आना चाहते हैं, वहां पर अफ्रीकन यूनियन का अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है। सर ऐसा क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पर कितने लोग हैं, 143 करोड़ लोग हैं लगभग अफ्रीका के अंदर, जो अफ्रीकन यूनियन जिनको रिप्रेजेंट करेगा। तो कहीं ना कहीं ये जो ग्लोबल साउथ की आवाज है ना, ये अब ग्लोबल मेन स्ट्रीम की आवाज बन पाएगी, ठीक है ना। तो डेफिनेटली हमारे ये जो इनके साथ अच्छे संबंध है अफ्रीकन कंट्रीज के साथ, उनको भी हम G20 की आवाज के अंदर लेकर आ पाएंगे। और G20 के अंदर अब एक नया यूनियन भी यहाँ पे ऐड हो चुका है।
इसके साथ में ये ना पूरा डॉक्यूमेंट है इस तरह से, जैसे प्रियम्बल होता है ना हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, उसी तरह से ये डॉक्यूमेंट का प्रियम्बल है कि हम क्या है, we are one earth one family and share one future. ये हमारे देखो वसुधैव कुटुंबकम की बात है, हम बोलते हैं ना the world is one family, तो उसी को ही हमने यहाँ पे ये चीज़ लिखी हुई है कि हम एक ही दुनिया है, एक ही फैमिली है एंड एक ही फ्यूचर को हम यहाँ पे शेयर करते हैं, ठीक है ना। यही थीम थी हमारी इस बार की वसुधैव कुटुंबकम की। और यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट और भी चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिली। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर ना इकोनॉमी के रिगार्डिंग कुछ बात करी गई, स्पेशली अगर हम बात करें यहाँ पे जैसे for example Russia Ukraine crisis की वजह से ना पूरी दुनिया की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसके ऊपर इंपैक्ट आया। इस तरह की हेडविंड्स थी जिन्होंने इकोनॉमी को कम करने के अंदर या जीडीपी ग्रोथ को कम करने के अंदर एक, एक रुकावट बने, मतलब जीडीपी उतने बढ़ने नहीं दी, ठीक है ना। साथ ही साथ बहुत सारा काम चल रहा था पर कहीं ना कहीं कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से हमारा जो काम अच्छा काम कर रहे थे उसके अंदर एक गिरावट देखने को मिली। अब ऐसे टाइम के ऊपर ना जब हमें 2030 तक अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करना है तो अपने आप में हमें अब बहुत ज़्यादा अच्छे से काम करना पड़ेगा। तो यहाँ पर यह भी बात हुई कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के रिगार्डिंग हमें जो फंडिंग है, जो फाइनेंस है, उसको यहाँ पर बढ़ाना पड़ेगा। और उसमें एक रोल क्या है, रोल है एक क्लाइमेट चेंज को टैकल करने का। देखो क्लाइमेट चेंज का इंपैक्ट सिर्फ एक इंसान की you know body के ऊपर नहीं आता, हर चीज़ के ऊपर इसका क्लाइमेट चेंज का इंपैक्ट है। तो यहाँ पर भी ना इसकी फाइनेंसिंग हमें यहाँ पे अकॉर्डिंगली बढ़ानी पड़ेगी। साथ में इकोनॉमी के रिगार्डिंग ना जैसे पावर्टी हो गया, इनइक्वालिटी, महिलाओं की जो इम्पैक्ट होता है, ये सारी चीज़ों के ऊपर भी यहाँ पे कंसेंसस हमें देखने को मिला। इसके अलावा यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट मुद्दे जिनकी, जिनकी बात करी गई थी वो ये था सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स मैंने आपको बता ही दिया, हम फोकस करें किसके ऊपर, इंक्लूसिव ग्रोथ के ऊपर। साथ में ही जो इन्वायरमेंट की बात करी थी वो आपके पॉइंट थ्री के अंदर यहाँ पे बात करी गई कि जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी ने बोला था लाइफ के बारे में, life style for sustainable development, यहाँ पर बात हो रही है कि एक आम इंसान भी ना अपनी लाइफ स्टाइल के अंदर क्या बदलाव लेके आ सकता है जो कि इन्वायरमेंट को अच्छे से यहाँ पर पॉजिटिवली उसको आगे लेकर जा पाए। इसके अलावा एक चीज़ आप यहाँ पे और नोटिस करो, यहाँ पर हमने बात करी डेट वल्नरेबिलिटीज़ की इन डेवलपिंग कंट्रीज। एक्चुअल में ना बहुत सारी कंट्रीज के अंदर हमने देखा है कि उनका ना जो कर्ज है उन कंट्रीज के ऊपर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। तो हमारा फोकस था कि ये देखो ये कर्ज की जो टर्म्स हैं इनके अंदर हम ट्रांसपेरेंसी लेकर आएँ एंड साथ ही साथ एक कॉमन फ्रेमवर्क की तरफ आगे बढ़ें जहां पर ये जो कर्ज है इनको हम कैसे धीरे धीरे करके कम कर सकते हैं, इसके रिगार्डिंग बात करी। क्लाइमेट चेंज के रिगार्डिंग तो मैंने आपको बता ही दिया कि किस तरह से हम चाहते हैं कहीं ना कहीं यहाँ पर इस डायरेक्शन के अंदर हम अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट लेकर आ पाएँ, तो ये भी हमने इसको यहाँ पे भी इसके अंदर डिस्कशन है, ठीक है ना। एक्चुअल में क्या होता है ना, क्लाइमेट चेंज के रिगार्डिंग ना डेवलप्ड कंट्रीज का कुछ अलग व्यू रहता है, डेवलपिंग कंट्रीज का कुछ अलग व्यू रहता है, तो हम यहाँ पर एक कंसेंसस यहाँ पर लेकर आने में सक्सेसफुल भी रहे हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे इनफैक्ट ना आपको एक बात बता दूं, यहाँ पर एक पैक्ट भी साइन हुआ है, ग्रीन डेवलपमेंट पैक्ट। ये इसीलिए ग्रीन डेवलपमेंट पैक्ट साइन हुआ है ताकि इस डायरेक्शन के अंदर एनवायरनमेंट को और अच्छा बनाने के अंदर हम क्या काम कर सकते हैं।
साथ में ही एक इंपॉर्टेंट जो मुद्दा इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से है ना, वो है मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक। यहाँ पर बात हुई आपकी वर्ल्ड बैंक के बारे में, आपके आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इनके बारे में यहाँ पे बात हुई कि इनके अंदर ना हमें कुछ रिफॉर्म्स लेकर आने पड़ेंगे, तभी हम इनको आने वाले टाइम के अंदर और इफेक्टिव इंस्टीट्यूशन यहाँ पे बना सकते हैं। तो ये भी अपने आप में ना जो इंडिया का ऑब्जेक्टिव था, जो इंडिया वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के अंदर चेंजेस की बात करता है, तो ये चीज़ें भी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। बाकी पेरिस एग्रीमेंट हो गया, क्लाइमेट चेंज के साथ ही लिंक है, एंड बाकी और चीज़ें भी, महिलाओं को कैसे हम आगे लेकर आ सकते हैं, जेंडर गैप को कैसे कम करना है, साथ में जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनके पर्सपेक्टिव को कैसे आगे लेकर आ पाएँ, ये सभी बातें यहाँ देखने को मिली। साथ में ही ना एक मुद्दा यहाँ पे उठा डिजिटल सर्विसेज के एक्सेस का एंड डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का। मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ। जैसे आपने कोविन ऐप यूज़ करी है, जिसके थ्रू आपने कहीं ना कहीं वैक्सीन्स लगवाई इंडिया ने, कितने 200 करोड़ से भी ज़्यादा इंडिया हमने वैक्सीन्स लगवाई हैं, ठीक है ना। उसी तरह से जैसे आरोग्य सेतु ऐप हो गया, आपका टेलीमेडिसिन की जो ई संजीवनी आती है, ये इस तरह की डिजिटल सर्विसेज के माध्यम से ना हमने हेल्थ सेक्टर को इंप्रूव किया। अब देखो इंडिया इतना अच्छा प्रोग्रेस कर रहा है, इसी तरह से लेट से इंग्लैंड कुछ कर रहा होगा, आपका यूके कुछ कर रहा होगा, लेट से आपके अलग अलग कंट्रीज कुछ कर रही होंगी, तो वो सारी चीज़ें हम कैसे एक दूसरे कंट्रीज के साथ यहाँ पे शेयर कर सकते हैं, यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ को हम कैसे इंश्योर कर सकते हैं पूरी दुनिया की ग्रोथ के लिए, ये भी यहाँ पर हमारा फोकस हमें देखने को मिला है। तो अपने आप में आप नोटिस करोगे कि कितने सारे डाइवर्स चीज़ें यहाँ पे देखने को मिली। अब एक आपके दिमाग में आएगा, सर यूक्रेन के रिगार्डिंग क्या बात करी गई, रशिया यूक्रेन का मुद्दा था, अब दुनिया तो इसके ऊपर डिवाइडेड थी, हमें तो यही अटेंशन थी कि पता नहीं यार ये रशिया है, इधर चाइना है, ये क्या बोलेंगे और बाकी कंट्रीज क्या बोलेंगी, तो इसके ऊपर कंसेंसस कैसे आ गया, तो थोड़ा उसको भी समझ लेते हैं। देखो यहाँ पे वर्ड समझना कि हमने क्या बात करी यूक्रेन और रशिया के रिगार्डिंग। हमने यहाँ पे बात क्या करी है इसके अंदर, यहाँ पर बात करी गई है कि जैसा हमने जो पिछली इंडोनेशिया के अंदर जो समिट थी, जो बाली के अंदर हुई थी, उसके अंदर आप नोटिस करना कि यहाँ पर हमने बात क्या करी कि जितनी भी कंट्रीज़ हैं उनको यूनाइटेड नेशन के जो चार्टर हैं उनको मानना चाहिए। एट द सेम टाइम हर कंट्री को रिफ्रेन करना होगा कि वो फोर्स का यूज़ ना करे और टेरिटरी बाकी कंट्रीज की इंक्वायर ना करे। तो बेसिकली हमारा फोकस था टेरिटोरियल इंटीग्रिटी के ऊपर, सॉवरेनिटी के ऊपर और पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस के ऊपर। तो ये जो वर्ड्स है ना अपने आप में बड़े इंपॉर्टेंट है। हम भी बात करते हैं ना, हमारे पंचशील के अंदर भी बात करी गई है, हम रिस्पेक्ट करते हैं इंटीग्रिटी, सॉवरेनिटी, इन सभी चीज़ों की। तो ये हमने वर्ड्स यहाँ पे यूज़ करे हैं। साथ में बीच में ना कई बार न्यूज़ आ रही थी कि रशिया पता नहीं यार न्यूक्लियर वेपन्स ना यूज़ कर दे, तो हमने यहाँ पर भी बात करी है इस पर्टिकुलर अपना जो डिक्लेरेशन है उसके अंदर कि न्यूक्लियर वेपन्स को हम यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है ना। तो ये अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। इसके अलावा और भी कुछ बातें हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर बताया गया है कि जैसे यूक्रेन के अंदर हुआ, ठीक है, कहीं ना कहीं ह्यूमन सफरिंग हमें यहाँ पे देखने को मिली यूक्रेन के अंदर, लोगों के ऊपर बहुत ही बड़ा इंपैक्ट आया इसका वॉर का, ठीक है ना, एनर्जी सिक्योरिटी इंपैक्ट हुई है। तो ये सारी बातें भी यहाँ पे देखने को मिली कि यहाँ पर इनकी असेसमेंट करी गई है, ठीक है ना, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का इंपैक्ट देखा गया।
साथ में ही ना हमारे प्रधानमंत्री जी ने पहले भी बात बोली थी कि आज का जो समय है ना वो लड़ाई युद्ध का समय नहीं है, वो है आपका पीस का। इंडिया ने हमेशा किसको माना है? इंडिया ने हमेशा माना है पीस को। हमने रिस्पेक्ट करी है इंटरनेशनल लॉ के प्रिंसिपल्स अपहोल्ड होने चाहिए, integrity, sovereignty, international humanitarian law, इन सभी चीज़ों की रिस्पेक्ट होनी चाहिए ताकि दुनिया में पीस और स्टेबिलिटी लेकर आ पाए। और वही यहाँ पे बात थी। बात देखो वही है घूम फिर के, हमारा वसुधैव कुटुंबकम जो बात करते हैं ना, one earth one family one future की, इस पर्टिकुलर फैमिली के अंदर ना लड़ाई झगड़े की कोई जगह नहीं है। हमें कहीं ना कहीं पूरी दुनिया को एक पीस के साथ, अपनी स्टेबिलिटी के साथ इसको मेंटेन करना होगा, तभी हम यहाँ पर जो इंटरनेशनल लॉ के ऑर्डर है उनको यहाँ पे अचीव कर पाएंगे। तो इस तरह से यूक्रेन के ऊपर हमें इस तरह से कंसेंसस यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इसके अलावा एक मुद्दा और भी है, ये समझना, ये बड़ा इंटरेस्टिंग था। ये देखो यहाँ पर कौन है येलो के अंदर, ये हमारा इंडिया हो गया। यहाँ पर आप देख पाओगे ये हो गया आपका क्या, ये आपका मिडल ईस्ट है और ये है आपका इधर यूरोप। तो दरअसल में हुआ क्या है ना, इन्होंने तीनों ने मिलकर इंडिया, मिडल ईस्ट, यूरोप, इन्होंने आपस में क्या करा है, कनेक्टिविटी कॉरिडोर इसको लॉन्च किया है। सर इसका क्या मतलब कनेक्टिविटी कॉरिडोर का? देखो मैं समझाता हूँ, बहुत ही सिंपल सा मतलब है। अगर मान लो कोई चीज़ इंडिया के अंदर प्रोड्यूस हुई, ठीक है, उसको कहीं भी हमने लेके जाना है, लेट्स से मिडल ईस्ट के अंदर लेके आना है या यूरोप के अंदर लेके जाना है, तो कहीं ना कहीं उसके लिए क्या चाहिए, उसके लिए चाहिए कनेक्टिविटी चाहिए। इसी कनेक्टिविटी को इंश्योर करने के लिए ना हम क्या कर रहे हैं, इनको कनेक्ट कर रहे हैं। किस तरह से? देखो यहाँ पर तो आपको मैरीटाइम रूट के थ्रू जाना पड़ेगा, तो यहाँ पर पोर्ट्स डेवलप किए जाएंगे। एट द सेम टाइम यहाँ पर जो मिडल ईस्ट की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर रेलवेज को कनेक्ट किया जाएगा। एंड अकॉर्डिंगली इस तरह से ना कोई भी सामान लेट से आपने मुंबई से या फिर इंडिया में कहीं से भी आपने यहाँ तक यूरोप तक पहुंचाना है, तो अभी तक पता क्या होता था, अभी तक आप जाते थे इस रूट से, ठीक है, यहाँ बीच में पाकिस्तान इधर से तो जाओगे नहीं, ठीक है ना, तो आप कैसे जाते थे, या तो आप ईरान के थ्रू जाते थे या फिर कहीं ना कहीं ना यहाँ से आप जा रहे थे इस, इस रूट से, जो रेड में मार्क कर रहा हूँ ना, ये स्यूज के जो आपका सुएज कैनाल है उसके थ्रू आप जा रहे थे। पर सुएज कैनाल में भी दिक्कतें आ रही हैं। दिक्कतें क्या आ रही हैं, यहाँ पे ट्रैफिक बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, ठीक है ना, आपने नोटिस किया होगा पिछले टाइम के अंदर भी एक जो शिप थी, ठीक है ना, वो भी यहाँ पे फंस गई थी, उसकी वजह से इंपैक्ट और भी आया था। I think ever ever given नाम था, एवरग्रीन ऐसे कुछ नाम था, तो वो शिप भी यहाँ पे फंस गई थी। तो इस तरह की दिक्कतें भी आ रही थी सुएज कैनाल के रिगार्डिंग। अब यहाँ पर क्या होगा ना, जब ये कनेक्टिविटी कॉरिडोर हमारा बन जाएगा between India, Middle East and Europe, तो बड़े आराम से हम यहाँ पर इंडिया से मिडल ईस्ट ले जाएंगे किसी सामान को, फिर मिडल ईस्ट से यहाँ पे उसको यूरोप की तरफ भी लेके जाएंगे, ठीक है ना। तो इससे सभी कंट्रीज को फायदा होगा, यूरोप की कंट्रीज भी फायदेमंद रहेंगी, इंडिया भी और मिडल ईस्ट भी, ठीक है ना, बाकी बाहर की बाकी कंट्रीज को भी तो इंडिया की मार्केट का एक्सेस मिलेगा। तो ये सारी चीजें देखी जा रही हैं। एक्चुअल में ना इसको जो आपका चाइना का है ना बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, ठीक है ना, बी आर आई जिसको बोलते हैं, तो उसके कहीं ना कहीं काउंटर में देखा जा रहा है। अब हम ना इनके ऊपर जो डिपेंडेंस है, चाइना ने बाकी कंट्रीज को इतना डिपेंडेंट बना लिया है, उसको कहीं ना कहीं कम करने की कोशिश है। तो अपने आप में ना ये सारी कंट्रीज के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। यूएस भी साथ में इनके हेल्प कर रहा है, तो यूएस भी एक्चुअली चाहता है कि मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज के साथ उसके रिलेशनशिप और बेहतर हो, तो ये भी यहाँ पर देखने को यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट चीज़ें यहाँ पे देखने को मिली। उसके साथ में ही ना एक चीज़ क्या हुई, वो हुई आपकी ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस के रिगार्डिंग। देखो एक्चुअल में आप नोटिस करो, अगर हम बात कर रहे हैं ना किस चीज़ की, हम बात कर रहे हैं क्लाइमेट चेंज को टैकल करने की, तो क्लाइमेट चेंज को अगर टैकल करना है तो कहीं ना कहीं हमें जो फॉसिल फ्यूल्स हैं उनको ख़त्म करना पड़ेगा, उनकी जगह क्या लाने पड़ेंगे, सस्टेनेबल ऑल्टरनेटिव्स लाने पड़ेंगे। तो वो सस्टेनेबल ऑल्टरनेटिव क्या है हमारे लिए, यही तो है जो आपका ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस है। तो इसको यहाँ पे अकॉर्डिंगली यहाँ पे लॉन्च किया गया है। साथ में ना इसके अंदर हमारे यहाँ G20 के अंदर फाइनेंशियल इंक्लूजन को हम कैसे बेहतर कर सकते हैं उसकी बात करी गई, ठीक है ना। तो वो भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दिल्ली डिक्लेरेशन के अंदर। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताता हूँ, वो है विद रिगार्ड्स टू आपका क्रिप्टो। देखो क्रिप्टो आप जानते हो जैसे बिटकॉइन वगैरह हो गया, इनमें दिक्कत पता क्या है कि कोई ढंग की हम इसको अच्छे से रेगुलेट नहीं करते, या तो या फिर इनको सुपरविजन हो गया, ठीक है ना, इनकी ओवरसाइट हो गया, इनकी ढंग से नहीं करी जाती। और इससे दिक्कतें क्या आती हैं, इससे दिक्कतें ये आती हैं कहीं ना कहीं आपके टेररिज्म फाइनेंसिंग हो गया, उसके लिए यूज़ किया जाता है, आपके मनी लॉन्ड्रिंग हो गया, इस सभी पर्पसेस के लिए इसको यूज़ किया जाता है। तो अगर हमें इस चीज़ को रोकना है तो आपको नहीं लगता कि जो सारी चीज़ें मैंने बात करी, चाहे इनके रेगुलेशन की बात कर लो या फिर इनके बात कर लो आप सुपरविजन की या ओवरसाइट की बात कर लो, इन सभी को ठीक करना ज़रूरी है? The answer is yes. तो यहाँ पर ना इसके अंदर ये बात भी करी गई है कि इनको हम अच्छे से रेगुलेट करेंगे, सुपरवाइज करेंगे और ओवरसाइट इनके ऊपर हमें बढ़ाना पड़ेगा ताकि कहीं ना कहीं क्रिप्टो के रिगार्डिंग जो इश्यूज आ रहे हैं ये हम वर्क कर पाएँ। बाकी ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस हो गया या जो और रिन्यूएबल एनर्जी हो गया, उसकी तरफ हम अपने कदम बढ़ाते रहें। एंड ऐसा बोला गया है कि हमारी जो रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी है उसको 2030 तक ना हम ट्रिपल कर देंगे, ठीक है ना। तो 11 टेरावाट्स तक हम अपनी एनर्जी कैपेसिटी यहाँ पे इंक्रीज कर देंगे ताकि कहीं ना कहीं ना हमारा जो हमारा गोल है कि डेढ़ डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हम अपने टेम्परेचर को ना इंक्रीज होने दें, उसको भी अचीव कर पाएँ। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बातें थी जो हमें यहाँ पे डिस्कशन हुई है आपकी दिल्ली डिक्लेरेशन के अंदर। देखो यहाँ पे ना नोटिस करना, इकॉनमी भी डिस्कस हुआ, ठीक है ना, और भी टेक्नोलॉजी की डिस्कशन भी हुई, तो अपने आप में बहुत ही होलिस्टिक और इंडिया के लिए ना काफ़ी आगे बढ़ने के अंदर मतलब इंडिया का जो स्टेचर है वो अपने आप में और भी इंप्रूव हुआ है, ठीक है ना। और इंडिया ने कितना सक्सेसफुल जो समिट है उसको होस्ट किया, जो उस टाइम के अंदर जब दुनिया में इतने सारे डिफरेंसेस देखने को मिल रहे थे, तो अपने आप में इंडिया के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट हमें देखने को मिल जाती है। तो मैं आप सभी को भी इसकी शुभकामनाएं भी देता हूँ, क्योंकि इंडिया की तरफ से ही हमने इतना अच्छा समिट यहाँ पे होस्ट किया है, ठीक है ना। तो ये था आज का कुछ डिस्कशन। आई होप आज का सेशन आप सभी को अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and thank you so much.